कि रामानंद जो संप्रदाय है उसका अगर ये मंदिर है तो चंपत राय वहाँ पर क्यों है वहाँ पर और दूसरे लोग क्यों है तिरे लोग हटें और हट करके रामानंद संप्रदाय को संपे प्रतिष्ठा के पहले संप दें रामानंद संप्रदाय की लोग ही वहाँ प्र अब देखिए बात यह है यह कब कहा उन्हों ने कल वक्त अब आ गया चारों संक्राचारी वहाँ पर नहीं जा रहे हैं कारण क्या है क्यों नहीं जा रहे हैं किसी रागत द्वेश के कारण नहीं बल्कि जास्त्रविधी का पालन करें और करवाएं अब वहाँ पर शास्त्रविधी की उपेक्षा हो रही है सबसे पहली उपेक्षा क्या है कि मंदीर अभी पूरा बना नहीं और प्रतिष्ठा की जा रही है कोई ऐसी परिस्तिती नहीं है कि अपने को अचानक कर देना पड़े करके रख दिया राम चंद्र दास परमान साधी लोगों ने उस समय के जो महां के कलक्टर थे नईयर साहब के सहयोग से और उसके बाद 1992 में धाशाट आया गया उस समय कोई मुहरत थोड़े देखा जा रहा था उस समय जैसी परिस्तिती थी उसी में आनन पानन में तंबू आपतान करके भगवान की मुर्ति गायव हो गई थी उसको फिर उनके राज़ा-साहब के घर से उनके दादी जी की मुर्ति मांग करके उसको ला करके रख दिया गए उसकी पूजा होती रही किसी ने परस न उठा यह कि वह यह क्यों किया जा रहा है मुरुत नहीं है क्योंकि उस समय परिस्थिति लेकिन आज ऐसी कोई परिस्थिति नहीं है कि हमको जरूरी हो गया कि आज बाइस तारीक कोई कर दें आज तो हमारे पास पूरा मौका है हम अच्छे से बना करके प्रतिष्ठा कर सकते हैं लेकिन फिर भी अधू जा रहा है कि ये लोग तो बिरोधी हैं एंटी मोधी हैं इसमें एंटी मोधी की क्या बात है हम एंटी मोधी नहीं है लेकिन हम एंटी धर्मशास्त्र भी नहीं होना चाहते हैं धर्मशास्त्र के अकॉर्डिंग ही हम स्वयम चलना चाहेंगे और अपने जनता को भी चलाना चाहेंगे क्योंकि हमको धर्मशास्त्र से पुण्य पाप का बोध होता है राम है ये किसने हमको बताया हमारे धर्मशास्त्र ने हमको बताया राम की पूजा करने से तुम कृतिकरते होगे ये किसने हमको बताया ये राम ने हमको बताया इसलिए उसी शास्त्र से जिस शास्त नहीं कोई है तो अब इसको काउंटर करने के लिए वो ये चंपत राय जी कह रहा है कि शंक्रशारियों की यहां जरूरत नहीं है क्योंकि यह तो रामानंद संप्रदाय के लोगों का स्थान है तो सवाल यह है कि रामानंद जो संप्रदाय है, उसका अगर ये मंदिर है, तो चंपत राय वहाँ पर क्यों है, ये हमको बताएं, फिर वहाँ निर्पेंद मिश्रा क्यों है, फिर वहाँ पर वो राजा सहाब क्यों है, फिर वहाँ पर वो चवपाल क्यों है, जो भाजपा का पटना का चुनाव लड़ने वाला वेक्ति यें, वहाँ पर और दूसरे लोग क्यों हैं। फिर ये लोग हटें और हट करके रामानंद संपरदाई को सौपें। परतिष्ठा के पहले साँप Nitin हैं। रामानंद संपरदाई के लोग ही वहाँ परतिष्ठा करेंगे, हमें मन्जूर है। ट्रस्ट में सारे लोग त्याग पत्र दें, रामानंद संप्रदाय के जो सादू महात्मा हैं, रामानंद संप्रदाय के जो आचारी हैं, उनको ट्रस्ट को जिम्मेदारी संपी जाए और वो लोग प्रतिष्ठा करें, हम स्वागत करेंगे चमपतराय जी की इस बात का, हमें कोई दिक्कत नहीं होगी हमें दिक्कत इस बात की है कि सादू संतों को हटा करके ये कारेकरता लोग वहाँ पर बैठे हैं और सादू संतों में भैद डालने की बात कर रहे हैं कि जब चंदा ले रहे थे उस पूरे देश से हर ह किसी भी संप्रदाय का हो उससे चंदा लिया और उस चंदे की ऊपर आप ट्रस्टी बन करके बैठे और बैठने के बाद आप कह रहा हैं कि यह रामानन संप्रदाय का मंदिर है यह अनाइतिक है और अगर आप यह कह रहा हैं हमको बड़ी प्रसन लता है बिल्कुल सही रामानन संप्रदाय हमारा है इसलिए चंपत राय जी अगर आप में भी नई तिकता बची हुई है तो त्याग पत्र दीजिए और रामानंद संप्रदाई के साथ उमों को ट्रस्ट सवंपिए हम बहुत कुछ होंगे आपका भी धन्यवाद करेंगे और रामानंद संप्रदाई के लोग तो उनका तो हई है कोई बाती नहीं है यह जो मंदिर है एक तरफ आप कहते हो कि यह राश्ट्र मंदिर बन रहा है आपी के शब्द हैं बगदव वीडियो कहीं चैनल पर खोजना पड़ेगा कि यह राश्ट्र का मंदिर बन रहा है और एक तरफ आप कहते हो कि केवल रामानंद संप्रदाई का मंदिर है कहां गई हिर्दय की विशालता क्या राम जी के इस मंदिर में जिसके लिए 500 सालों तक सब ने संगर्ष किया है जिसके लिए संकराचार जी ने पैरोकारी की है आप तो आये नहीं कोर्ट में लड़ने के लिए और अब आप वहां पर बैठ करके इस तरह से बेदभाव सनातन धर्म के अंदर हिंदू धर्म के अंदर बेदभाव डालने की कोशिश कर रहा है नहीं ये गलत है ये मंदिर समस्त सनातन धर्मियों का है ये मंदिर समस्त हिंदू का है और अगर नहीं है आपकी बात हम मानने के के लुए त्यार है, चलो रामानंद संप्रदाय का है, तो तुरंत यह ट्रस्ट के जितने लोग थ्याक पत्र दें, आपके निर्मोही अखाड़कों पत्रती कर रहा हैं, और कहते हैं कि ब्रामन नहीं होगा तो छत्रिय नहीं होगा तो शुद्र नहीं होगा आप निर्मोई अखाड़े को पूजा सौपिए बेवस्था रामानंद सम्रदाय को सौपिए हमको स्विकार है चारों शंकराचारियों को हम समझते हैं अमारा आनुमान है कि उनको प्रसंदता होगी लेकिन कृपा करके इतने बड़े काम में इतनी छोटी बात मत कहिए चमपतराय जी बड़ी जगह पे बैठे हैं बहुत छोटा मत बनी है ना रहा